Good morning friends, welcomes you at Rci Defence Academy Bansur. My name is Mahesh Singh Shekhawat. I have an experience of 9 year teaching in defense. Okay friends, आज हम एनडीए का एक महत्वपूर्ण टॉपिक डिस्कस करते हैं जो आपने स्कूल्स में शायद नहीं देखा होगा और ये स्कूलिंग सिलेबस में भी लगभग लगभग नहीं है। मैं आपको एक बात बताऊँ, ये पांच इसके दो या तीन क्वेश्चन आते हैं दोस्तों। एक क्वेश्चन mathematics का जो होता है वो ढाई मार्क्स का होता है एनडीए में, और तीन क्वेश्चन आप ढाई के हिसाब से लगा लीजिए या फिर दो क्वेश्चन, लगभग दो क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन इसके आते हैं। पाँच से साढ़े सात मार्क्स का ये टॉपिक है और आज हम इसको, मैं आपको एक ही लेक्चर में इस पूरे टॉपिक को पढ़ाता हूँ, यानी इसमें एक टॉपिक में जो भी है ये पूरा के पूरे जो भी कॉन्सेप्ट है इसके साथ आठ वो मैं डिस्कस करता हूँ। ओके, आज हम स्टार्ट करते हैं binary number system. Binary number system, द्विआधारी संख्याएं। देखिए, मैं इस टॉपिक को हिंदी और इंग्लिश दोनों में लेके चलूंगा। एक्चुअली ये कंप्यूटर बेस्ड टॉपिक है और ये mathematics का जो पोर्शन होता है, आपके 120 क्वेश्चन आते हैं एनडीए में और 120 में से ये मान लीजिए आप दो या तीन क्वेश्चन इस टॉपिक से होते हैं। ठीक है, अभी हम लोग सबसे पहले बाइनरी नंबर सिस्टम में इसका पहला कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं और वो पहला कॉन्सेप्ट है कि इसको बाइनरी क्यों कहते हैं। देखिए, आप लोग जानते हैं मोनो, बाई, ट्राई, ठीक है, ये सारी चीज़ें आप जानते हैं। मोनो मतलब एक, बाई मतलब दो, ट्राई मतलब तीन, तो इसीलिए इसी के बेस पे देखिए यहाँ पे इसका जो ये बाई और यहाँ पे हिंदी में द्वि, इसका मतलब होता है दो। अच्छा, इसको बाई क्यों कहते हैं? देखिए, एक्चुअली जो हम समझते हैं भाषा वो कंप्यूटर नहीं समझता। कंप्यूटर आपकी किसी भी भाषा को नहीं समझता, ना इंग्लिश समझता है ना हिंदी समझता है, वो कुछ नहीं समझता, ना उसको mathematics समझ में आती है। कंप्यूटर को सिर्फ मशीन लैंग्वेज समझ में आती है जो वन जीरो की फॉर्म में होती है। हम कंप्यूटर को जो निर्देश देते हैं, इंस्ट्रक्शंस देते हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेज में भले ही देते हों, बट कंप्यूटर का जो कंपाइलर होता है वो उसे चेंज कर देता है और चेंज करने के बाद उसको यानी मशीन फ्रेंडली लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देता है। मशीन फ्रेंडली लैंग्वेज से ही आंसर आता है, लेकिन कंपाइलर फिर हमें हमारी भाषा में आंसर दे देता है। ओके, अब हम चलते हैं, सबसे पहले पहला कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं, कॉन्सेप्ट नंबर वन। देखिए दोस्तों, जो एनडीए की जो विशेषकर बच्चे तैयारी करते हैं, नेवी एयरफोर्स में भी कहीं कहीं इसका क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। विशेषकर कॉन्सेप्ट नंबर वन में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि कॉन्सेप्ट में ये देख लीजिए कि बेस, हम लोग सबसे पहले आधार की बात करते हैं। आधार, देखिए मैं आपसे बात करूं कि जो आम बोलचाल भाषा में जब भी आप काम में लेते हैं, जैसे मैंने कहा कि 810, 520, इस तरह की जो चीज़ें होती हैं, इन्हें क्या कहते हैं। यदि हम सिंपली कहना चाहें, आपको मैं बताऊं आपको कि जैसे मैंने लिखा 734, ठीक है, 734, इसका क्या मतलब है दोस्तों? देखो आपने 734 लिखा है, कहाँ से लिखा है? जीरो से लेके और नाइन तक के जो नंबर्स होते हैं उनमें से आपने ये लिखा है, ठीक है, जीरो से नाइन में ये लिखा है 734। देखिए 734 को आप, इसका बेस क्या है? एक्चुअली ये नंबर ऐसे कैसे लिखा जाता है, बेस इसका आधार आपको पता नहीं, जनरली हम लोग इतने आदी हैं कि इसका बेस क्या है। देखो मैं बताता हूँ, इसका बेस है टेन, इसका बेस है टेन। अच्छा इसका बेस टेन क्यों है? इसका बेस टेन इसलिए है क्योंकि जीरो से लेके और नौ तक के नौ तक के नंबर्स हमने ये काम में लिए हैं, इसलिए क्या है, ये बेस टेन है। अब हम बात करते हैं बाइनरी नंबर सिस्टम की। बाइनरी नंबर सिस्टम में बेस जो होता है वो टू होता है। कितना होता है? टू होता है। और इसमें जो नंबर्स काम में आते हैं, आधार, आधार इसका दो होता है, ठीक है। जैसे इसका, इसमें जो नंबर्स काम में लिए जाते हैं वो काम में लिए जाते हैं जीरो एंड वन, ठीक है दोस्तों, दो ही नंबर काम में आते हैं, जीरो और वन। ये मशीन लैंग्वेज है। mathematics में दो या तीन क्वेश्चन एनडीए में पूछे जाते हैं, नेवी एयरफोर्स में भी इसके कभी-कभी क्वेश्चंस आते हैं। ये मान लीजिए एक क्वेश्चन तो आपको नेवी एयरफोर्स में भी मिल जाएगा। हाँ, अब देखिए जीरो और वन इसको लिखा कैसे जाता है। यदि मान लो कि मैंने आपके सामने लिखा one zero one zero one zero one one, तो ये जो है इसका बेस है टू, ठीक है। अच्छा ये बेस टू क्यों लिखा जाता है? ये बेस टू इसलिए लिखा जाता है क्योंकि यहाँ पे वन जीरो वन जीरो यानी हमने दो नंबर सिर्फ काम में लिए हैं, एक वन और एक जीरो, ठीक है। अब बात करते हैं बेस की, बात करते हैं आधार की। ये बाइनरी नंबर सिस्टम है। अब मैं डेसिमल नंबर की बात करता हूं। डेसिमल, डेसिमल नंबर का जो बेस होता है, जैसे मैंने आपको अभी बताया था कि आपने जगह 734 लिखा, इसका बेस देखो बाय डिफॉल्ट 10 है। अच्छा इसका बेस 10 क्यों है? 10 इसलिए है क्योंकि इसमें जो नंबर्स काम में आते हैं वो zero one two three four five six seven eight nine, ठीक है। देखिए जीरो से लेके और नौ तक के नंबर हम यहाँ काम में लेते हैं, इसलिए इसका जो बेस हो गया वो क्या हो गया, टेन। ओके, सबसे पहले हम लोग इससे रिलेटेड देखिए, यदि हम इस टॉपिक को बहुत एडवांस में पढ़ना चाहें, जैसा कि बीटेक में इंजीनियरिंग में पढ़ते हैं, उसमें देखिए इसमें ऑक्टल नंबर्स होता है, ठीक है, जिसमें आठ नंबर काम में आते हैं, हेक्साडेसिमल होता है जिसमें सिक्सटीन नंबर काम में आते हैं, वो आपसे नहीं पूछेंगे। आपसे तो ये टॉपिक इतना सा एनडीए में दिया है और हर बार आपके दो या तीन क्वेश्चन यहीं से ले लिए जाते हैं, ठीक है। सबसे पहले कॉन्सेप्ट नंबर वन में मैंने आपको बताया कि आधार दो होता है, इसको बाइनरी इसलिए बोलते हैं, जीरो और वन काम में आता है। बेस डेसिमल का कितना होता है, दस होता है, और दस किस लिए होता है, क्योंकि इसमें जीरो से नौ तक के नंबर काम में लिए जाते हैं, ठीक है। अब हम इसमें आगे डिस्कस करते हैं।
ठीक है। अब सबसे पहले हम लोग बाइनरी नंबर सिस्टम, इनमें आपस में कन्वर्जन, इनके रिलेशंस देखेंगे, और जब कन्वर्जन हम लोग कर लेंगे बाइनरी से डेसिमल, डेसिमल से बाइनरी, बाइनरी फ्रैक्शन से डेसिमल फ्रैक्शन, डेसिमल फ्रैक्शन से बाइनरी फ्रैक्शन, फिर हम पढ़ेंगे वंस कॉम्प्लीमेंट, फिर हम पढ़ेंगे टूज कॉम्प्लीमेंट, फिर हम पढ़ेंगे बाइनरी ऑपरेशंस। इस तरह की देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये आ, ये टॉपिक है, इसमें बहुत ज़्यादा हिंदी नहीं है, ठीक है। इस टॉपिक में कुछ चीज़ें आपको इंग्लिश में भी ध्यान में रखनी पड़ेंगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, मैं आपको एक सिंपल चीज़ पूछता हूं, जैसे मैंने लिखा 734, ठीक है, यहाँ पे मैंने बेस टेन, आज तक आपने सात सौ चौंतीस, मैंने आपसे कहा कि 734 लिखिए, आपने 734 लिख दिया, लेकिन आज तक आपने कहीं भी नहीं देखा होगा, ठीक है, यदि आप टेक्निकली कभी नहीं पढ़े हो तो, कि सात सौ चौंतीस के बेस में टेन मैंने क्यों लगा दिया। देखिए मैंने सात सौ चौंतीस के बेस में टेन इसलिए लगा दिया क्योंकि ये डेसिमल नंबर है। अच्छा, इसका मतलब क्या है आप मुझे बताएं, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, फोर इंटू वन टेन की power zero plus three into ten की power one plus seven into ten की पावर टू, ऐसा लिख सकता हूँ? ऐसा मैं लिख सकता हूँ। क्यों लिख सकता हूँ? क्योंकि ये देखिए जो आप कह रहे हैं वही मैं कह रहा हूँ। ये हो गया सेवन हंड्रेड प्लस ये हो गया थर्टी और ये हो गया फोर। अच्छा, ये जो टेन की पावर जीरो है, मैं आपको ये बताऊंगा बाद में प्रूफ करके कि किसी भी किसी भी नंबर की, किसी भी एल्जेब्रिक की कि जो पावर जीरो होती है वो वन ही क्यों होती है, ठीक है। <clears throat> ये हम एल्जेब्रिक के पार्ट पढ़ेंगे। तो टेन की पावर जीरो वन होती है, तो इसका मतलब ये हो गया, आप देखिए जब मैं इसको सोल्व करूंगा तो सेवन हंड्रेड थर्टी फोर। अच्छा, आप मुझे बताइए, जब आप स्कूलिंग में या कभी भी जब बचपन से आप पढ़ते आए हैं, उसमें आप लोगों को ये सिखाया जाता है कि भाई देखो इकाई, हिंदी में यदि मैं बात करूं कि इकाई, दहाई, सैकड़ा, इंग्लिश में unit place, tenth place, hundred place, ऐसा क्यों कहते हैं? ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि ये जो मैंने नंबर, जो नंबर्स हम पढ़ते हैं वो डेसिमल नंबर्स होते हैं, और डेसिमल नंबर का मतलब होता है कि उसका बेस टेन होता है। इसीलिए देखिए दस की पावर जीरो इंटू चार, दस की पावर वन, दस की पावर दो सेवन। अच्छा, मैंने यहाँ टेन की पावर जीरो लिखा, या टेन की पावर वन लिखा, टेन की पावर टू लिखा, इसको आप आगे तक ध्यान रखिएगा जब जैसे जैसे टॉपिक आगे चलेगा। आप देखिए यहाँ पे यदि मैं टू लिख देता तो यहाँ टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, यानी तब हो जाता बाइनरी। यदि मैं यहाँ पे आठ लिख देता, एट, ऑक्टल नंबर हो जाता, एट की पावर जीरो, एट की पावर वन, एट की पावर टू। यदि मैं हेक्साडेसिमल लिख देता तो फिर सिक्सटीन की पावर में चलता सारा सिस्टम, ठीक है। लेकिन आपके सिलेबस में बाइनरी नंबर और डेसिमल नंबर, इन दोनों का आपस में कन्वर्जन है, इसी पे हम लोग रहते हैं अभी। तो सबसे पहला जो पॉइंट है वो मैं डिस्कस करता हूँ। आ, हम लोग सबसे पहले डेसिमल नंबर को बाइनरी नंबर में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। Conversion of Decimal number system into binary number. ठीक है, जो हिंदी से है मैं उनको बता दूं कि हिंदी में भी मैं लिख देता हूं, conversion of decimal number system, दशमलव संख्याओं को द्विआधारी संख्याओं में, ठीक है, डेसिमल नंबर सिस्टम्स को हम लोग किस में चेंज कर रहे हैं। देखिए दशमलव वो वाला दशमलव ना समझे आप जो आप mathematics में डॉट लगाते हैं, ठीक है, तो यानी हमें डेसिमल नंबर से बाइनरी नंबर में जाना है, यानी डेसिमल नंबर से हमें जाना है बाइनरी नंबर में। अच्छा, डेसिमल नंबर से बाइनरी नंबर में जाना है, इसका मतलब क्या हो गया? देखिए डेसिमल नंबर का मतलब तो मैंने आपको पहले बताया कि यहाँ पे zero one two three four five six seven और एट और नाइन ये नंबर होंगे। लेकिन आपको पता है कि बाइनरी नंबर में मैंने अभी आपको बताया कि जीरो और वन ही होंगे, यानी कि ये सिर्फ दो नंबर होते हैं, बाइनरी में दो ही होते हैं और डेसिमल में नौ होते हैं। अब देखिए कन्वर्जन करते हैं, एक छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं कि कन्वर्ट 21। देखिए मैं आपका थोड़ा सा लिखने का तरीका बदल रहा हूँ, मैं ट्वेंटी वन मैंने फाइनली लिखा है, इसका मतलब क्या है, इसका बेस टेन है, मैं बेस भी लगा रहा हूँ यहाँ पे। Convert 21 base ten into binary number system, ठीक है, यानी कुल मिला के हम लोग कह रहे हैं कि 21 इसका बेस टेन है, आपको इसे बदलना है किसमें, बाइनरी नंबर सिस्टम में, ठीक है। देखिए मैंने यहाँ से नंबर उठाए हैं दो, इसीलिए डेसिमल हुआ ये, और मुझे इसमें जीरो वन में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले इसका एक प्रोसीजर है, देखिए इसका प्रोसीजर क्या है, देखिए कि 21 को आप डिवाइड करिए टू से, 21 को आप टू से डिवाइड करिए, ये हो गया टेन, रिमाइंडर क्या हो गया, शेष। देखिए यदि रिमाइंडर कहें या इसको कहें शेषफल, मैं शेषफल यहाँ रख रहा हूँ। फिर दो से डिवाइड किया फाइव टाइम्स रिमाइंडर जीरो, फिर दो से टू टू जा फोर, देन वन, फिर टू से ये वन, ये जीरो। इस वन को आप इधर लिख लीजिए। और इसका जो प्रोसीजर होता है दोस्तों वो होता है कि आप क्या लिखेंगे यहाँ पे, बॉटम बॉटम से टॉप, यानी ये जो लिखने का क्रम होगा, लिखने का जो होगा वो होगा बॉटम से टॉप, ठीक है। तो देखो कई कई बार तो एनडीए में इतना सा ही पूछ लिया जाता है, नेवी एयरफोर्स में इतना सा पूछ लिया जाता है कि जब हम किसी डेसिमल नंबर को बाइनरी नंबर में कन्वर्ट करते हैं, यानी किसी डेसिमल को बाइनरी में जब कन्वर्ट करते हैं तो जो लिखने का प्रोसेस होता है बाय द डिवाइडिंग टू, क्या होता है, टॉप से बॉटम, बॉटम से top, right to left, left to right, तो इसका मतलब होगा उसमें आंसर होगा बॉटम से टॉप। अब हम लिखते हैं इसको वन जीरो वन जीरो वन। देखिए यहाँ पे मैंने बेस टू लगाया है। बेस टू लगाने का कारण क्या है? बेस टू लगाने का कारण है कि मैंने इसको चेंज कर दिया है किसमें, बाइनरी में। इस क्वेश्चन को शॉर्ट फॉर्म में आपको ये भी पूछा जा सकता है कि 21 बेस 10 और आपको कन्वर्ट करना है एक्स टू। <laughs> इसका मतलब ये जो x है, ये यहाँ पे क्वेश्चन मार्क भी हो सकता है। इसका मतलब आप इसकी जगह लिखेंगे 21 बेस 10 और यहाँ लिखेंगे 1 0 1 0 1। ठीक, देखिए कंप्यूटर इस भाषा को समझता है, कंप्यूटर को ये नहीं पता कि ये 21 क्या है, कंप्यूटर को ये सब सिर्फ ये पता है कि 10101 यूजर ने कहा है। अब आप क्या समझते हैं उस चीज़ को कंपाइलर कंपाइल करके और फिर आपको 21 हाई लेवल लैंग्वेज में आपको आंसर दे देता है। ठीक है, तो एनडीए में जो क्वेश्चन आता है वो क्या आएगा, सिर्फ वो कहेगा कि 21 बेस 10 आप इसे बाइनरी में कन्वर्ट कीजिए, चार ऑप्शन देंगे, चार ऑप्शन में ये भी होगा, ये आंसर हो जाएगा। अच्छा, इससे ये लाना हो तो क्या करेंगे, सीधी सी बात है कि जब हमने 21, ये 21 है, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ वन इंटू टेन की power zero plus ten one plus ये मल्टीप्लाई टू। इसका मतलब क्या हो गया, देखिए ये 20 है और टेन की पावर जीरो वन है, ये हो गया 21। ठीक है, इसको लिख सकते हैं ना आप, इसको टेन की पावर जीरो टेन की पावर वन, तो इसको आप डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो अगेन आप टू की पावर जीरो मल्टीप्लाई वन, टू की power one, then this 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 this. ठीक है, तो इस टाइप से मैं इसे कन्वर्ट करके बताता हूँ। पहला सिस्टम हमारा हो गया कि डेसिमल से बाइनरी में कैसे कन्वर्ट करते हैं। अब हम चलते हैं कि बाइनरी से डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करते हैं। Next point, conversion of binary number to decimal number. ठीक है, पिछले एग्जाम्पल को यदि मैं दोहराऊं, देखिए पिछले एग्जाम्पल को यदि मैं दोबारा से दोहराऊं, देखिए बाइनरी नंबर यानी द्विआधारी संख्या से हमें उसे ले जाना है डेसिमल नंबर सिस्टम में, डेसिमल नंबर सिस्टम में। तो पिछले एग्जाम्पल में जैसे मैंने आपसे कहा था कि आप 21 आप इसे 2 से डिवाइड करिए, ये आ गया 10 1 2 then 5 0 2 two one two one zero, इसे आप इधर रखिए और बॉटम से टॉप आप लिख दीजिए one zero one zero one base two. वैसे आप कहेंगे एक जनरल आदमी से यदि आप पूछेंगे, किसी भी नॉर्मल कैंडिडेट से आप पूछेंगे कि भाई ये है क्या, तो वो आपको नहीं बता पाएगा, वो कहेगा one zero one zero one है, इसमें कुछ नहीं है। लेकिन देखिए इसको कन्वर्ट कैसे करते हैं, यहाँ पे one zero one zero one ये बेस टू है और आप हमें यहाँ पे एक्स और मैंने बेस लिखा है टेन। अब मैं क्या कह रहा हूँ कि आपको बाइनरी बेस से मुझे डेसिमल बेस में कन्वर्ट करके बताइए, ये नंबर मुझे समझ में नहीं आ रहा। तो देखिए कैसे करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले कन्वर्जन का जो तरीका होगा टू की पावर जीरो इंटू वन, ये वाला वन प्लस टू की power one into zero plus two की power two into one plus two की power three into zero plus two की पावर फोर इंटू वन। देखिए जब कोई नंबर जीरो से मल्टीप्लाई होता है तो जीरो हो जाता है, ये भी जीरो हो गया, और आपको ये पता है कि टू की पावर जीरो होगी क्या वन। Then देखिए टू की पावर फोर हो गया सिक्सटीन और ये हो गया टू की पावर फोर यानी फोर प्लस ये हो गया वन, ये क्या हो गया ट्वेंटी वन और बेस हो गया टेन। तो देखिए सिंपली आप कह सकते हैं कि वन जीरो वन जीरो वन ये बेस टू है, यदि इसे कन्वर्ट करेंगे डेसिमल में ये टेन आएगा। ठीक है, ऐसा एक सिंपल सा क्वेश्चन वहाँ पूछा जाता है। ठीक है, आपको बाइनरी से डेसिमल में भी कन्वर्ट करना पड़ सकता है, आपको डेसिमल से बाइनरी में भी कन्वर्ट करना पड़ सकता है। ठीक है, अब आपकी एक क्वेरी जनरेट हो सकती है कि यार मान लो कि डेसिमल में point three five, point six two five इस तरीके का कुछ दे रखा उसे कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो इसमें हम तीसरा पॉइंट लेते हैं, वो तीसरा पॉइंट है conversion of conversion of fraction decimal fraction decimal to fraction binary number. देखिए हिंदी में यदि हम लोग कहें इसको फ्रैक्शन मतलब फ्रैक्शन डेसिमल जानते हैं आप, जिन्हें पॉइंट जो जो जिसे आप जनरली डेसिमल बोल दिया करते हैं, जो पॉइंट के बाद के जो नंबर्स होते हैं उसमें, और फ्रैक्शन बाइनरी में आपको कन्वर्ट करना है। देखिए एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं कि convert 0.625 base 10 into binary fraction. देखिए यदि हिंदी का पेपर हुआ, वैसे एनडीए का, नेवी का, एयरफोर्स का जो भी एग्जाम पेपर आते हैं ये दोनों लैंग्वेज में लगभग होते हैं, तो मैं आपको बताऊं कि जो बाईलैंग्वेज जो पेपर्स होते हैं उनमें आपको बाइनरी फ्रैक्शन को वो दिव्य आधारी फ्रैक्शन या कुछ इस तरीके का लिख के दे, कोई ज़रूरी नहीं, वो बाइनरी फ्रैक्शन भी लिख सकता है। ठीक है, डेसिमल में डेसिमल लिख दे, तो इसमें आप कंफ्यूज ना हो। तो सबसे पहले देखिए मैं आपसे एक जनरल क्वेश्चन करता हूँ कि आप मुझे बताइए एक नॉर्मल स्टूडेंट किसी भी छोटे क्लास का, यदि मैं उससे कहूँगा 0.625 इसे लिखना है दूसरे तरीके से, तो मुझे कहेगा कि आप ऐसे करिए, आ, आप लिख दीजिए सिक्स बाई टेन। अच्छा, सिक्स बाई टेन क्यों लिखा? ये डेसिमल के बाद में एक नंबर है। हम लोग ये बचपन से पढ़ते आए होंगे कि डेसिमल का वन हो गया, एक है तो जीरो हो गया, इस तरीके का पढ़ते हैं, ठीक है। ये टू है, प्लस टू अपॉन कितना, ये टू हो गया, टू नंबर्स हो गए हंड्रेड, फिर फाइव और कितना हो गया वन थाउजेंड। अच्छा, इसको सोल्व करते हैं। चलो सिंपली हम लोग एक लगभग ये मान लीजिए कि mathematics तो जब हम लोग इलेवेंथ और ट्वेल्थ, या तो आप एग्जाम आईआईटी का ले लीजिए या फिर एनडीए का ले लीजिए, नेवी का ले लीजिए, एयरफोर्स का ले लीजिए, कैलकुलेशन तो अप टू फाइव पाँचवीं तक की कैलकुलेशन काम में आती है, बाकी कॉन्सेप्ट होते हैं। आप लघुत्तम यानी एलसीएम लीजिए, एलसीएम लेंगे आप एक हज़ार हो गया, यहाँ पे क्या हो जाएगा ये एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, यानी हंड्रेड टाइम सिक्स हंड्रेड प्लस यहाँ पे हो जाएगा कितना ट्वेंटी, ट्वेंटी होगा, यहाँ पे हो जाएगा कितना फाइव, ठीक है। <coughs> कितना आ गया यहाँ पे, ये आ गया sir six two five upon one thousand. अच्छा, इस भिन्न को यदि मैं आपसे कहूँ कि आप एक जनरल स्टूडेंट से पूछेंगे वो क्या कहेगा, वो यही कहेगा कि वन टू थ्री यानी तीन के बाद में, यानी सिक्स टू फाइव यानी तीन नंबर्स के बाद में आप डेसिमल लगा दीजिए, यही तो बात है, ठीक, यही बात है, ठीक है। अच्छा, इस चीज को मैं दूसरे तरीके से आपसे कहूं कि यार मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या इसको दूसरे तरीके से, मैं इसको टेक्निकल भाषा में बदलूं तो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं? भाई बात तो बराबर ही है भाई, टेन की पावर माइनस वन मतलब वन अपॉन टेन, टेन की power minus two one upon hundred, then one upon thousand, एक ही बात है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको कन्वर्ट करते समय ये जरूर ध्यान रखेंगे, जब मैं इसको कन्वर्ट करूं और इसका प्रोसेस बताऊं तो आप इसका ध्यान रखें। सबसे पहले इसी चीज़ को मद्देनजर रखते हुए हम ये चलते हैं कि 0.625 ये डेसिमल को अब मैं करता हूं कन्वर्ट बाइनरी में, ठीक है। अब बाइनरी में कन्वर्ट कैसे करेंगे, देखिए इसका एक प्रोसेस है, और प्रोसेस ये है कि डेसिमल के बाद वाली जो संख्या है आप इसे मल्टीप्लाई करें, 0.625 को मल्टीप्लाई करें 2 से, और ये हो गया 1250, तीन के बाद डेसिमल है यानी कि ये हो गया। ये जो नंबर है इसको बोलते हैं दोस्तों पूर्णांक, हिंदी में इंग्लिश में इसको कहते हैं इंटीजर, ठीक है। तो ये जो है वन, इसको हम लिख देंगे यहाँ पर, ठीक है। आप देखिए कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे हैं जिनको सीखना होता है, ऐसा नहीं है कि हर चीज़ mathematics एक इतना वाइड सब्जेक्ट है कि आप इसे रट नहीं सकते। रट सकते हैं तो आपकी स्टेबिलिटी नहीं होगी, है ना, आप स्टेबल नहीं हो पाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे डेसिमल के बाद में जो इंटीजर आया है आपका वन आ गया। अब ये जो अगेन ये जो डेसिमल के बाद के जो तीन डिजिट है आप इसको अगेन मल्टीप्लाई कीजिए टू से, ये हो गया आपका जीरो पॉइंट फाइव डबल जीरो। फिर अगेन जो पार्ट आ गया तो डेसिमल के इधर वो है जीरो।
फिर आप 0.500 ये वाला जो नंबर है इसको दो से मल्टीप्लाई कीजिए, ये आ गया वन ट्रिपल जीरो, यानी कुल मिला के ये देखिए इंटीजर पार्ट वन आ गया। तो कुल मिला के अब ये नंबर देखिए ये आ गया, अब डेसिमल के बाद में ट्रिपल जीरो, अब आप दो से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, आप रुक जाएंगे यहाँ पे, जीरो जीरो आएगा तो आपके पास वन जीरो वन। अब क्या करें, अब क्या करें, देखिए हमें पता तो लग गया कि वन जीरो वन है, लेकिन इसको लिखेंगे कैसे। लिखने का तरीका ये है कि आप पहले आप बॉटम से टॉप गए थे, अब आप आएंगे टॉप से बॉटम, और आप टॉप से बॉटम जब आएंगे तो इसको लिखने का तरीका क्या होगा। देखिए सबसे पहले आप देखिए कि डेसिमल कितने के बाद है, तीन अंकों के बाद है, तो आप इसे लिखिए वन जीरो वन और आप डेसिमल लगा दीजिए यहाँ पे, देखिए ये हो गया टू, यानी कुल मिला के आपका जो क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन हो गया वो ये हो गया कि zero point six two five ये टेन बेस और ये zero point one zero one two, ये दोनों बराबर चीज़ है। देखिए आपको यदि एग्जाम में दिया गया कि भाई zero point six two five base ten को आप बाइनरी नंबर यानी बेस टू में बदलें, आधार दो में बदलें, तो उसका सही बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर होगा zero point one zero one two. अब आप कहेंगे यार हम ऐसे कैसे मान लें, भाई पहली बार टॉपिक पढ़ रहे हैं, इतना डीप नॉलेज भी नहीं, तो ऐसे मान कैसे लें, मान ऐसे लें। अब मैं आपको इसको कन्वर्ट करूंगा डेसिमल में और आपको ये ला के दिखाऊंगा कि ये zero point six two five ही होता है, ठीक है। तो ये आपस में इंटर रिलेट हो जाएगा। तो अब नेक्स्ट पॉइंट लेते हैं इसका, कन्वर्जन ऑफ फ्रैक्शन डेसिमल की बजाय यहाँ लिखते हैं binary decimal, binary decimal to. अब बाइनरी डेसिमल को हम लोग डेसिमल में चेंज करेंगे, डेसिमल फ्रैक्शन में चेंज करेंगे। डेसिमल फ्रैक्शन में कैसे चेंज करेंगे आप देखिए, इतना सा ये रफ कर देते हैं। हाँ, अब देखिए क्वेश्चन वहीं की वहीं है कि अब मेरे पास zero point one zero one base two है और मुझसे ये कहा जा रहा है कि आप इसे बेस टेन में बदलिए। अच्छा, इसको बदलें कैसे? मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, मैंने आपसे ये कहा था कि zero point six two five two यानी zero point six two five है, इसको मैंने आपको एक चीज़ लिख के बताई थी कि zero point six two five आप इसे लिख सकते हैं सिक्स इंटू टेन की power minus one plus two into ten की पावर माइनस टू और फाइव इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। और आपने भी कहा था कि ये सही है, six by ten, two by hundred और फाइव बाई वन थाउजेंड। ठीक है, आपने फिर ये six two five upon one thousand, और आपने 0.625 ये देखा होगा। इसी चीज़ को हम कन्वर्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे 10 की पावर माइनस वन, टेन की पावर माइनस टू, टेन की पावर माइनस थ्री मैंने लिखा क्यों? वो इसलिए लिखा क्योंकि हम लोग लिखते तो नहीं, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट इसकी बेस तो क्या होती है, 10 होती है। तो अब हम लेते हैं ये देखिए 2 और इसको लिख देंगे टू इन टू की power minus one into first number one plus two की power minus two into zero plus two की पावर माइनस थ्री इंटू वन, ठीक है। अब हम इसको सोल्व करते हैं। देखिए टू की पावर माइनस हो गया वन बाई टू प्लस ये जीरो हो गया और ये हो जाएगा वन बाई एट। इसे आप करेंगे तो वन बाई एट हो जाएगा। आप इसे एलसीएम लेंगे eight, then four plus one ये हो जाएगा फाइव बाई एट, ठीक है। <laughs> ये बेस्ट है। यदि मैं आपसे ये पूछता कि यार ये जीरो पॉइंट, ये पूछूं मैं आपसे कि ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो वन क्या है, आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि ये हमारे प्रैक्टिस में भी नहीं है और प्रैक्टिस में नहीं है, लेकिन कंप्यूटर इसे भली भांति समझता है कि ये फाइव बाई एट है, ठीक है। अब मैंने तो आपसे ये कहा था कि भाई मैं ज़ीरो पॉइंट सिक्स टू फाइव को ये कन्वर्ट करूंगा, लेकिन मैंने तो फाइव बाई एट ले आया। लेकिन देखें आप यदि सिंपल mathematics अप्लाई करेंगे, सिंपल mathematics यदि आप अप्लाई करते हैं तो क्या मिलेगा आपको, फाइव बाई एट, यानी पाँच में आप आठ का भाग देंगे, जाएगा नहीं जीरो, then zero point eight six जा फोर्टी एट, अगेन टू, एट टू जा सिक्सटीन, then four, then five, ठीक है। यानी कुल मिला के मैंने आपसे कहा कि ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो वन इसको मैंने बाइनरी को कन्वर्ट किया डेसिमल में तो ये आ गया ज़ीरो पॉइंट सिक्स टू फाइव, ठीक है। देखिए दोस्तों एनडीए में जो क्वेश्चंस आते हैं या नेवी एयरफोर्स का जो बेसिक क्वेश्चन होता है बाइनरी नंबर सिस्टम से, कई कई बार तो वो लोग आधार बेस पूछ के ही छोड़ देते हैं, लेकिन कई बार वो क्या करते हैं कि कन्वर्ट भी करवा लेते हैं। अच्छा, क्वेश्चन वो थोड़ा सा हल्का सा सही भी बना सकते हैं। वो कैसे? वो ये है कि यहाँ पे कुछ लिख दें, वो टेन लिख दें, इलेवन लिख दें, ट्वेंटी टू लिख दें, तो जो डेसिमल का जो प्रोसेस है वो डेसिमल की तरह करेंगे और जो आगे जो रहेगा डेसिमल के इस साइड में फ्रैक्शन वाला और डेसिमल वाला उसको अलग अलग ट्रीट करेंगे, ठीक। अब इसके आगे लेते हैं, देखिए जो जोड़ बाकी गुना भाग जो हम लोग लिखते हैं, जोड़ बाकी गुणा भाग जो हम लिखते हैं उसमें क्या है, देखिए कंप्यूटर एक ऐसी मशीन है जो मल्टीप्लाई को नहीं समझती, ठीक है। जैसे मैं अब हम लोग लिखते हैं कि टू इंटू थ्री, कंप्यूटर को ये नहीं पता कि ये टू इंटू थ्री है क्या, नहीं। आप देखेंगे कीबोर्ड में कहीं भी आपको मल्टीप्लाई का साइन भी नहीं मिलेगा, ठीक है। प्रोग्रामर्स के लिए होता है वो एस्ट्रिक का साइन, वो अलग बात है, बट आपको समझ में नहीं आएगा कि यार ये मल्टीप्लाई कहाँ से लिखे। आप कभी करके देखें, कैलकुलेटर को ना यूज़ करके आप प्रोग्रामिंग ऐसा नहीं कर सकते। तो कंप्यूटर सिर्फ ये समझता है कि two plus two plus two, ठीक है, क्योंकि सबसे पहले जब कंप्यूटर डेवलप हुआ था वो एक एडिंग मशीन थी, ठीक है। तो ये तीन बार ऐड करता है और आप एक बार मल्टीप्लाई करके शॉर्ट कैलकुलेशन कर देते हैं। हाँ, अब हम लेते हैं, देखिए सबसे पहले हम लोग एक पढ़ते हैं, इसके अंदर आ, मैंने आपको सबसे पहले बताया कि भाई बेस के बारे में बताया कि बाइनरी का बेस टू होता है, डेसिमल का बेस टेन होता है। फिर मैंने आपको बताया कि डेसिमल नंबर को बाइनरी नंबर में कैसे कन्वर्ट करते हैं। फिर आपको बताया कि बाइनरी नंबर से डेसिमल में कैसे कन्वर्ट होता है। फिर आपको बताया कि भाई फ्रैक्शन यदि दिया हो डेसिमल में उसको बाइनरी फ्रैक्शन में कैसे चेंज करते हैं। अगला पॉइंट था हमारा कि बाइनरी फ्रैक्शन से डेसिमल फ्रैक्शन में किस तरह कन्वर्ट होता है। अब हम आगे लेते हैं बाइनरी ऑपरेशंस। अब बाइनरी ऑपरेशंस का मतलब क्या है? बाइनरी ऑपरेशंस, ठीक है। यदि बाइनरी ऑपरेशन को हिंदी में कहेंगे आप तो आप ये मान लीजिए कि बाइनरी ऑपरेशन हम बाइनरी यानी द्विआधारी संख्याओं पर कुछ संक्रियाएं करते हैं, द्विआधारी संख्याओं पर संक्रियाएं। बाइनरी ऑपरेशंस क्या होंगे? सबसे पहले आप देखेंगे एडिशन। जिस तरीके से आप आज तक ऐड करते आए हैं, जिस तरीके से आप आज तक जोड़ बाकी गुना भाग करते आए हैं, ऐसा कंप्यूटर में नहीं होता। यानी कंप्यूटर में क्या होता है मैं आपको बताता हूँ कि बाइनरी ऑपरेशंस को यदि मशीन यूज करती है तो वन, देखिए जी जीरो प्लस जीरो ये जीरो होता है। आप देखते जाएं वन प्लस जीरो ये वन होता है, जीरो प्लस वन ये वन होता है। लेकिन वन प्लस वन क्या आप बताएंगे? वन प्लस वन आप टू बताएंगे, लेकिन कंप्यूटर टू को समझता ही नहीं है। तो देखिए टू ये बाइनरी टू क्या है? डेसिमल नंबर है, यानी टू कहाँ से आया है? जीरो से लेके नाइन के बीच में से। तो आप इस टू को कन्वर्ट करें, कैसे कन्वर्ट करेंगे? कन्वर्जन मैंने आपको बताया कि आप यदि इसको चेंज करेंगे किसमें? बाइनरी में, तो आप दो से दो से डिवाइड करेंगे, यहाँ पे वन और इस वन को इधर शिफ्ट करेंगे और आप बॉटम से टॉप लिखेंगे तो यानी टू, ये टेन बेस, ये हो गया वन जीरो यानी टू बेस, यानी यहाँ पे आएगा वन जीरो, ठीक है। तो यानी वन प्लस वन क्या हो गया? वन प्लस वन हो गया वन जीरो, ठीक है। तो कई बार क्या करते हैं कि यहाँ पे वन प्लस वन जीरो बता देते हैं और फिर कहते हैं कि भाई हासिल की एक, ठीक है, इस तरीके की जो होती है। अब हम करते हैं इसमें एडिशन, मतलब जोड़ कह सकते हैं हिंदी में, ठीक है। अब करते हैं सब्ट्रैक्शन। अच्छा, सब्ट्रैक्शन को क्या बोलते हैं हिंदी में? घटाव, ठीक है। जीरो माइनस जीरो जीरो, ठीक है, जीरो माइनस जीरो, इसमें कौन सी बड़ी बात, ठीक है। लेकिन है इसमें देखिए कई ऑपरेशंस में दिक्कत भी आती है। One minus zero one, One minus one zero, लेकिन मैं आपसे कहूँ कि जीरो माइनस वन, देखिए बाइनरी नंबर नेगेटिव तो होते नहीं है, तो जीरो माइनस वन क्या होगा, जीरो माइनस वन कुछ नहीं होगा। जैसे देखिए कि जीरो माइनस वन यदि मैं कहूँ आपको वन जीरो माइनस वन, इसे समझिएगा, जीरो में से वन नहीं जाएगा, ये इधर से क्या लेगा, इधर से ये बोरो लेगा, यानी कि एक उधार लेगा, और ये हो जाएगा वन जीरो, और वन जीरो क्या हो जाएगा, यानी जीरो माइनस वन ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा वन। लेकिन इसके ये वन तो हो गया, लेकिन इससे इस वाले से क्या लिया है, एक बोरो लिया है, तो यानी वन जीरो माइनस वन आप वन कह सकते हैं, और विद बोरो वन, ठीक है। आप इसको इस तरह भी कह सकते हैं कि one one plus one zero with carry, ये कैरी है ना, ये कैरी फॉरवर्ड हो जाती है बैक साइड में, ठीक है। आप, आप मल्टीप्लिकेशन का जब साइन लेंगे, मल्टीप्लिकेशन यदि आप लेते हैं तो मल्टीप्लिकेशन में क्या होता है, देखिए zero into zero zero, one into one one, one into zero zero और जीरो इंटू वन जीरो, ठीक है। ये नॉर्मल ऑपरेशंस होते हैं। और डिवीजन में क्या होता है, देखिए डिवीजन में यदि आप डिवीजन की बात करते हैं तो डिवीजन में होगा, देखिए यानी मल्टीप्लिकेशन को हिंदी में गुणा कहते हैं और डिवीजन को भाग कहते हैं, ठीक है। यदि मैं आपसे कहूं कि वन को आप वन से डिवाइड करिए, आप कहेंगे वन। मैं आपसे कहूं कि जीरो को आप वन से डिवाइड करिए, आप कहेंगे जीरो बाई जीरो बाई वन। लेकिन मैं आपसे कहूं कि जीरो डिवाइड जीरो, ये नॉट डिफाइंड है, अपरिभाषित है। मैं आपसे कहूं कि वन डिवाइड जीरो, ये भी क्या है, ये नॉट डिफाइंड है, ठीक है। ऐसे ऑपरेशंस आपको काम में भी नहीं लेने, ये कहीं दिक्कत नहीं करते। और ये बाइनरी ऑपरेशंस हो गए। अब हम बाइनरी ऑपरेशंस का यूज़ देखते हैं। ये टॉपिक का लास्ट पॉइंट है, ये पूरा का पूरा टॉपिक इतना ही है, ठीक है। बस इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन की प्रैक्टिस आप बढ़ा लीजिए और क्वेश्चंस हो जाएंगे, ठीक।